हेलो एवरीवन, चलिए आज हम बनाते हैं veg pizza, जो बनाना बहुत ही आसान है, bina yest, बिना ovan के। तो चलिए रेसिपी फटाफट शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे बाउल में एक कप मैदा, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच बेकिंग सोडा, तीन चार चम्मच दही डालेंगे। इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और हम सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। इसमें हम डाल देंगे बटर को, जिससे डो हमारा और लचीला और सॉफ्ट बनेगा। ये देखिए हमारा डो तैयार हो चुका है। इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे। अब हम बाउल में लेंगे पनीर, हल्दी, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, पिज़्ज़ा हब, नमक डाल देंगे, जिंजर गार्लिक पेस्ट डालेंगे, सरसों का तेल डालेंगे। इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। अब तवे पे डालेंगे तेल और सभी मिक्स की हुई पनीर को डाल देंगे। इसमें इसे हम दो तीन मिनट के लिए पकाएँगे, जिससे हमारा पिज़्ज़ा खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। अब उसी मसाले में हम शिमला मिर्च को डाल देंगे, प्याज को डाल देंगे और इसे भी मिक्स कर लेंगे। तवे पे इसे भी हम दो तीन मिनट के लिए पका लेंगे, नहीं तो सब्ज़ी हमारी कच्ची रह जाती है तो पिज़्ज़ा में वो टेस्ट नहीं आता है। इससे पिज़्ज़ा बहुत ही टेस्टी बनता है। अब हमारा डो तैयार हो चुका है। इसके हम पेड़े बना लेंगे और हम ऐसे हाथों की मदद से इसे फैला लेंगे और चम्मच के साथ ऐसे ऐसे इसे हम छेद कर देंगे। अब इसमें हम डाल देंगे शेजवान चटनी और चम्मच की सहायता से इसे हम फैला लेंगे। अब सभी सब्जियों को डाल देंगे, पनीर को भी डाल देंगे, इसमें टमाटर डाल देंगे और मोजरेला चीज़ को डालेंगे। मोजरेला चीज़ को हम भर भर कर डालेंगे, नहीं तो हमारा पिज़्ज़ा चीज़ी नहीं बनेगा। इसमें हम डाल देंगे चिली फ्लेक्स, ऑर्गेनो डाल देंगे। इसे हम तीस मिनट के लिए बेक करेंगे। अब ये देखिए हमारा पिज़्ज़ा रेडी हो चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे और सर्व करेंगे। इसे हम चाकू की सहायता से काट लेंगे। ये देखिए कितना स्पॉन्जी लग रहा है काटने में भी, और ये हमारा चीज़ी पिज़्ज़ा रेडी हो चुका है। इसे आप भी बनाएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, bye.